नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। तेलंगाना के बीजेपी सांसद सोयम बापू राव ने स्वीकार किया है कि उन्होंने सांसद निधि का इस्तेमाल निजी कामों में किया है। सोयम बापू ने कहा, फंड में ढाई करोड़ रुपए आए, जिसमें से कुछ रकम क्षेत्र के पार्षदों को दी। मेरे पास निर्वाचन क्षेत्र में घर नहीं था, इसलिए मैंने फंड से अपना घर बनाया। इसी पैसे से मैंने अपने बेटे की शादी भी की। बीजेपी सांसद ने कहा कि पहले कई सांसदों ने पूरा फंड अपने निजी कामों में खर्च किया, लेकिन आज पार्टी के कुछ नेता मेरी आलोचना कर रहे हैं। शायद उन्हें पता नहीं कि मुझसे पहले अन्य लोगों ने इस फंड का किस तरह इस्तेमाल किया। इसी कार्यक्रम में भाजपा कार्यकर्ता को संबोधित करते हुए उन्होंने ये बात कही। इसका वीडियो वायरल हो रहा है। हालांकि ये पता नहीं चला कि ये कार्यक्रम कब और कहां हुआ था। यह साल उन्नीस सौ तिरानवे में शुरू हुई योजना है, जिसमें सांसदों को अपने निर्वाचन क्षेत्रों के विकास के लिए फंड दिया जाता है। शुरुआत में सांसद को पाँच लाख रुपए दिए जाते थे। उन्नीस सौ चौरानवे में सांसद निधि योजना में खर्च की सीमा एक करोड़ रुपए की गई थी। वहीं उन्नीस सौ उन्नबे से निन्यानवे में इसे बढ़ाकर दो करोड़ और दो हज़ार ग्यारह बारह में पाँच करोड़ रुपए सालाना कर दिया गया था। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।